Hello everyone, welcome to my channel chalo learn karte hai। तो फ्रेंड्स, मैं आज लाई हूँ ukg का maths का syllabus. तो प्लीज़ आप इस video को पूरा ज़रूर देखिएगा, स्किप मत करिएगा, ओके। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ukg के syllabus में सबसे पहले क्या है, नंबर्स है, जिसमें 1 से लेकर के 100 तक नंबर्स दिए जाते हैं, ठीक है। अब आ, लेकिन यहाँ पर मंथली वाइज चलता है ना, एक ये 1 टू 100 तो ये पूरा syllabus है आपका। जैसे अप्रैल में मान लीजिए 1 टू 20 तक पढ़ाया गया तो 1 टू 20 तक नंबर्स दिए जाएंगे और फिर नंबर्स नेम भी दिए जाएंगे। यानी कि टर्मिनल 1 में आपको 1 से लेकर के 50 तक लगभग पूछा जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ होता है। तो नंबर्स आपको मैं पूरे ईयर का बता रही हूँ, आप 1 टू 50 तक डिवाइड कर लेना, ओके। 1 से 50 तक रिलेट, 1 से 50 तक जो नंबर्स होते हैं उसी से रिलेटेड आपको नंबर्स नेम, बैकवर्ड काउंटिंग ये सब दी जाती है। तो आप देखें, ये पूरे ईयर का मैं बता रही हूँ। तो ये नंबर्स हो गए 1 से लेकर 100 तक, जिसमें नंबर नेम भी होता है 1 से लेकर 100 तक, यानी कि O N E one, T W two, ये नंबर नेम कहलाते हैं, जो कि 1 से लेकर 100 तक सिखाए जाते हैं ukg में, ऑल ओवर, ओके, ईयर, पूरे ईयर की बात कर रही हूँ। फिर बैकवर्ड काउंटिंग 50 टू 1, ओके, ये ukg के syllabus में 50 टू 1 बैकवर्ड काउंटिंग ही सिखाई जाती है, ओके। फिर आता है आफ्टर, बिफोर और बिटवीन नंबर। आफ्टर नंबर क्या, जैसे 5 के आफ्टर में क्या होगा तो 6, 7 के आफ्टर में तो 8। जैसे अगर अप्रैल में आपको मान लीजिए, अप्रैल में ये होता ही है, एक्चुअली मानना नहीं है, होता ही है। जैसे 1 से लेकर 20 तक या ज़्यादा से ज़्यादा 1 से लेकर 30 तक अगर किसी किसी स्कूल के syllabus में देखा जाए तो, तो 1 से लेकर अगर 20 तक अगर syllabus है तो उसमें आफ्टर नंबर भी 1 से लेकर 20 तक ही दिया जाता है, बिफोर नंबर भी 1 से लेकर 20 तक में ही दिया जाता है। जैसे अगर मैं बात करूं 11 के आफ्टर में तो 12, ओके, 12 के बिफोर में तो 11, तो इस तरह से 20 तक में ही दिया जाएगा आफ्टर, बिफोर और बिटवीन नंबर, ओके। तो यहाँ बिटवीन में क्या हो जाएगा, 11 है, यहाँ 13 है तो 12, इस तरह से, ओके। उसी तरह से मई में फिर बढ़ जाता है, 21 से स्टार्ट किया जाता है, इस, इस तरह से कराया जाता है। तो इस तरह से आफ्टर, बिफोर, बिटवीन नंबर हो गया 1 से लेकर 100 तक पूरे ईयर में। फिर है circle the smallest and biggest number. अब सर्कल द स्मॉलेस्ट नंबर यानी कि मान लीजिए अगर अप्रैल में 1 से लेकर 20 तक बताया गया है तो उसी के अकॉर्डिंग वहाँ पर स्मॉलेस्ट नंबर दिया जाएगा। जैसे 1 5 7, तो इसमें सबसे स्मॉल नंबर क्या है, तो सबसे स्मॉल नंबर, स्मॉलेस्ट नंबर क्या होगा, 1 होगा, तो इसे सर्कल करना है, ओके। तो अगर मान लीजिए 2 डिजिट का नंबर है तो हम बच्चों को कैसे सिखाएंगे, 1 डिजिट में तो बच्चे बता ही देते हैं कि जैसे हाँ सबसे स्मॉलेस्ट नंबर 1 है। लेकिन अगर हम 2 डिजिट का नंबर लेते हैं, मान लीजिए 25 और 26 और 29, ओके, ये ट्वेंटी सिक्स है। Two five twenty five, two six twenty six, two nine twenty nine. तो इसमें स्मॉलेस्ट नंबर क्या है? तो देखिए, हम बच्चों को इस तरह से बता सकते हैं कि फ़र्स्ट नंबर तो देखना है, सेम है सब में। जब फ़र्स्ट नंबर सेम है तो सेकंड नंबर को देखो कि कौन सा सबसे स्मॉल है, फाइव है कि सिक्स है कि नाइन है। तो फाइव है, यानी कि ट्वेंटी फाइव सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है। इस तरह से हम बच्चों को बताएँगे स्मॉलेस्ट नंबर। ठीक उसी तरह से बिगेस्ट नंबर आ जाएगा, तो सबसे बड़ा नंबर इसमें क्या है, एट है, तो बिगेस्ट नंबर हो गया एट। ठीक उसी तरह से आप टू डिजिट नंबर में अगर फर्स्ट लेटर सेम है, फर्स्ट नंबर सेम है, तो सेकंड नंबर को देखना है कि बड़ा कौन है। ठीक है, अब मान लीजिए अगर डिफरेंट है, okay, two seven twenty seven, three two thirty two और वन थ्री थर्टीन है। अब इसमें बच्चों को ढूंढना है कि बिगेस्ट नंबर कौन है, तो इसमें बच्चों को ये बताना है कि पहले देखना है कि जो फर्स्ट नंबर है वो किसका ज़्यादा है। ओके, फर्स्ट नंबर किसका ज़्यादा है, तो थ्री ज़्यादा है, यानी फर्स्ट नंबर अगर ज़्यादा है तो नीचे देखिए थर्टी टू जो है वो बिगेस्ट नंबर है। ओके, सेम ऐसे ही स्मॉलेस्ट नंबर में भी देना है, बताना है बच्चों को, बस इस तरह से उनका कॉन्सेप्ट क्लियर करना है। ओके, नेक्स्ट है greater than, less than and equal. तो ग्रेटर देन, ग्रेटर देन यानी कि बड़ा नंबर, लेस देन, जैसे ग्रेटर देन का साइन कैसे होगा, मान लीजिए ट्वेंटी एट है, थर्टी टू है, सेम इसी तरह से आप ये जो मैंने बताया इस तरह से आप बिगेस्ट नंबर को, बिग नंबर को उन्हें बता सकती हैं कि बड़ा नंबर कौन है, छोटा नंबर कौन है। तो जो बड़ा नंबर है उसकी तरफ ही क्रोकोडाइल का बिग माउथ होगा, क्रोकोडाइल का बिग माउथ इस तरह से बताना है। तो यानी थर्टी टू ज़्यादा है तो बिग माउथ थर्टी टू की तरफ होगा, ऐसे बताना उन्हें। और अगर ट्वेंटी एट इधर भी है, ट्वेंटी एट इधर भी, तो यहाँ कौन सा साइन फील करेंगे, तो इक्वल, क्योंकि ट्वेंटी एट यहाँ भी है, ट्वेंटी एट यहाँ भी है। ओके, तो big mouth big number, small mouth small number, इस तरह से उन्हें बताना है, greater than, less than and equal. Now tens and ones, tens and ones one से लेकर के हंड्रेड तक पूरे ईयर में बताए जाते हैं। अभी जैसे ट्वेंटी फाइव है तो इसमें आपको फिल करने के लिए बच्चों को दिया जाएगा कि टेंस और वंस है। ओके, तो यहाँ पर ये वंस कहलाता है, बच्चों को बताना है राइट वाला जो नंबर है वो वंस और जो उसके बाद वाला है लेफ्ट वाला नंबर टेंस कहलाता है। तो राइट वाला यानी फाइव है तो ये वंस में आ जाएगा और लेफ्ट वाला टू टेंस में आ जाएगा। ठीक है, इसी तरह से one tens and three ones, तो थ्री वंस है यानी कि राइट साइड में रहता है तो थ्री इधर हो जाएगा और वन इधर हो जाएगा। अब है असेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग यानी स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट, ठीक है, स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट, ये भी आपको नंबर के हिसाब से, जैसे अप्रैल में अगर वन से लेकर ट्वेंटी तक पढ़ाया जा रहा है तो उतने ही नंबर में आपको वो अरेंज करने के लिए असेंडिंग ऑर्डर दिया जाता है बच्चों को। जैसे थ्री फोर seven one okay. तो इसमें बच्चों को अगर असेंडिंग ऑर्डर है यानी कि स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट, तो इसमें सबसे स्मॉलेस्ट नंबर क्या है, वन, तो वन पहले लिखेंगे, उसके बाद क्या है तो थ्री, फिर फोर, फिर सेवन। इस तरह से ये असेंडिंग ऑर्डर हो गया स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट। अब अब ठीक इसके अपोजिट डिसेंडिंग ऑर्डर होता है, वो होता है बिगेस्ट टू स्मॉलेस्ट, यानी घटते हुए क्रम में। असेंडिंग ऑर्डर हो गया बढ़ते हुए क्रम में, यानी स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट, और डिसेंडिंग ऑर्डर हो गया घटते हुए क्रम में, यानी कि biggest to biggest to smallest. तो मान लीजिए अगर मैं टू डिजिट का नंबर लेके चलती हूँ, ठीक है, ये है डिसेंडिंग ऑर्डर में इसे हमें अरेंज करना है, तो कैसे बताएंगे बच्चों को? डिसेंडिंग ऑर्डर में सेम वही जो मैंने आपको स्मॉलेस्ट बिगेस्ट में बताया था कि बच्चों को ऐसे हम रिकॉग्नाइज करवाएंगे कि पहले फर्स्ट नंबर को देखो, जो ज़्यादा है वो सबसे बड़ा है, तो यहाँ पर थ्री ज़्यादा है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा थर्टी टू। उसके बाद कौन सा है टू, उसके बाद तो टू ही है ना इन लोग से, तो टू फाइव ट्वेंटी फाइव, फिर वन थ्री थर्टीन एंड फिर सेवन। तो ये हो गया डिसेंडिंग ऑर्डर। तो डिसेंडिंग ऑर्डर मैंने बता दिया, वन से लेकर हंड्रेड तक होता है। फिर आता है ऑर्डिनल नंबर्स। ऑर्डिनल नंबर्स जैसे कि फर्स्ट, तो फर्स्ट स्पेलिंग के साथ फर्स्ट ऐसे लिखेंगे, फिर F I R S T first ऐसे, फिर सेकंड तो टू एन डी सेकंड, फिर S E C O N D second, फिर थर्ड होता है थर्ड तो T T H I R D third, फिर फोर्थ फिफ्थ, इस तरह से चलता जाता है। तो ये ऑर्डिनल नंबर्स टेंथ तक करवाए जाते हैं उन्हें। फिर skip counting, skip counting two three और फाइव की है, यानी टू टू गैप करके उन्हें या तो कलर करना होगा या सर्कल करना होगा, इस तरह से दिए जाते हैं एक्टिविटी में। और साथ ही साथ एक तरह से टेबल भी हो गया, तो इस तरह से उन्हें टेबल भी दिया जाता है, टू थ्री का टेबल, फाइव का टेबल और फोर फाइव का टेबल इस तरह फाइव तक दिया जाता है उन्हें, ओके, फाइव या सिक्स तक। तो इस तरह स्किप काउंटिंग दी जाती है, टू टू को स्किप करके कलर करना है, ठीक है, फिर थ्री स्किप करके करना है, फिर फाइव भी स्किप करके करना है, इस तरह से वो टेबल सीखते हैं बेसिकली। तो ये चीज़ हो गया। फिर है एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन, जिसमें कि आपको वन से लेकर टेन तक ऐड करना सिखाया जाता है। जैसे वन प्लस वन है, यहाँ ऑब्जेक्ट दे दिए जाते हैं, तो वन और वन टू, यहाँ पर टू सर्कल हो जाएगा, यहाँ पर टू नंबर हो जाएगा, ओके। इस तरह से पिक्चर के थ्रू उन्हें एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन करवाया जाता है। और ये है शेप्स। शेप्स में आपको सर्कल, ट्रायंगल, स्क्वायर, रेक्टेंगल, ये सेमी सर्कल है और ये ओवल है। तो ये आपको बच्चों को आइडेंटिफाई करवाया जाता है कि कौन से ट्रायंगल है, स्क्वायर है, और साथ ही साथ स्पेलिंग भी लर्न करवाई जाती है।
फिर है time and money. Time and money में क्या होता है बच्चों को बेसिकली टाइम में minute hand, hour hand, second hand, इसको इंट्रोडक्शन कराया जाता है इसका। और मनी में पैसों की पहचान कराई जाती है कि कौन से फिफ्टी रुपीज़ के हैं, कौन से टेन रुपीज़ के हैं। अगर कोई ऑब्जेक्ट दिया हुआ है, मान लीजिए ये एप्पल बना हुआ, वहाँ लिखा है ट्वेंटी रुपीज़ पिक्चर में, तो पिक्चर में है ट्वेंटी रुपीज़ लिखा हुआ, तो बच्चों से पूछा जाता है कि एप्पल का प्राइस कितना है। तो इस तरह से मनी में पढ़ाया जाता है। फिर है pre maths concept. Pre maths concept में बिग स्मॉल, जैसे बिग है, अगर बिग सर्कल है, स्मॉल सर्कल है, तो उन्हें टिक करना है। जैसे बिग सर्कल, बिग ऑब्जेक्ट को टिक करें और स्मॉल ऑब्जेक्ट को क्रॉस करें, इस तरह से दिया जाता है। तो बिग को टिक, स्मॉल को क्रॉस, ऐसे करना रहता है। ठीक उसी तरह से टॉल शॉर्ट, टॉल हो गया, ये शॉर्ट हो गया, ठीक है। लॉन्ग शॉर्ट, ये लॉन्ग हो गया और ये शॉर्ट हो गया। इस तरह से क्रॉस करना है या टिक करना है, इस तरह से दिया जाता है। थिक और थिन, थिक मतलब मोटा, मतलब मोटी बुक, ओके, मोटी बुक, और ये थिन बुक, ये मो थिक थिन, तो इस तरह से ये करवाया जाता है। फिर हैवी लाइट, <clears throat> हैवी लाइट, इसमें कौन सी चीज़ हैवी है लाइट है, वो सर्कल या टिक कराया जाता है। फिर लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट, ये इसका कॉन्सेप्ट समझाया जाता है। तो ये जैसे अप्रैल में ये पढ़ाया गया, मई में ये पढ़ाया गया, जून जुलाई में ये पढ़ाया गया, इस तरह से ये करवाया जाता है। एक ही साथ नहीं लेकर के, ये तो सिलेबस पे डिपेंड करता है और पढ़ाने वाले टीचर पे डिपेंड करता है कि वो सब एक साथ पढ़ाते हैं या एक एक चीज़ ले करके चलते हैं पूरे ईयर। ओके, तो लेफ्ट राइट हो गया। फिर मोर लेस हो गया, बहुत किसमें ज़्यादा है किसमें कम है, तो ये मोर लेस हो गया। इन आउट, कौन सी चीज़ें अंदर रखी हैं कौन सी बाहर रखी हुई, तो in out. Full empty, full यानी कि भरा हुआ, ठीक है, भरा हुआ एक ग्लास है, और ये क्या है, एम्प्टी यानी खाली ग्लास है। तो इस तरह से ये रिकॉग्नाइज करवाया जाता है, आइडेंटिफाई करवाया जाता है। तो फ्रेंड्स ये था पूरा syllabus maths UKG class का। और इसी तरह से मैंने UKG में इंग्लिश और हिंदी की भी मैंने वीडियोस डाली हुई हैं, वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन में डाल दूंगी। और भी बहुत सारे वीडियोस है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, class 1 2, class LKG UKG और English grammar से रिलेटेड, स्पोकन इंग्लिश से रिलेटेड, तो प्लीज़ आप उसे ज़रूर वॉच करें। ओके फिर thank you, thanks for watching.